Hello students, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपकी वर्कशीट करने वाले हैं WORKSHEET नंबर ट्वेंटी फाइव और आपकी ये तीस तारीख की वर्कशीट है CLASS -8 के लिए साइंस की। यहाँ पे आप अपना नाम लिखोगे, यहाँ आप अपने क्लास टीचर का नाम लिखोगे जो भी आपके क्लास टीचर हैं। ओके, जो इसमें आपका आज, आज का चैप्टर है यानी कि टॉपिक जो वर्कशीट में आया है वो है प्रकाश। प्रकाश के बारे में सब कुछ दिया हुआ है। इसके बाद आपको कुछ नेत्र यानी कि आइज़ यानी कि आँखों के बारे में दिया हुआ है, इसमें नेत्रदान वगैरह और क्या आप जानते हो ये सब कुछ करके दिया हुआ है। तो इसमें हम करने वाले हैं आपका डायरेक्ट सॉल्यूशन। तो इसमें ये देखो आपके कुछ क्वेश्चन है, ब्रेल प्रणाली क्या है और यह प्रणाली किसने विकसित की। इसके आगे है सही या गलत को चिन्हित करें। तो इसमें फर्स्ट है महिला या बच्चा आँखें दान नहीं कर सकता है, यह बताना है। चश्मा पहनने वाले व्यक्ति की मृत्यु चार के छः घंटे के भीतर आँखें दान कर सकते हैं और नेत्रदाता किसी भी सामाजिक स्तर का हो सकता है। और इसके बाद आपको हाइड्रोलिसिस ल्यूकेमिया से ग्रसित व्यक्ति नेत्रदान कर सकता है। और थर्ड आपका है हमें अपनी आँखें नेत्र बैंक में दान क्यों करनी चाहिए। तो बच्चे सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक भी कर देना और शेयर भी कर देना। <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन आपका है, फर्स्ट क्वेश्चन आपका है ब्रेल लिपि क्या है और यह प्रणाली किसने विकसित की थी। तो ब्रेल लिपि में लिखे हुए शब्द उभरे हुए होते हैं जिनके स्पर्श से अंधे व्यक्ति आसानी से पता लगाते हैं, लगा लेते हैं कि क्या लिखा है। यह प्रणाली लुई ब्रेल ने विकसित की थी। तो फर्स्ट जो आपका क्वेश्चन यही है, ब्रेल लिपि के बारे में दिया हुआ है, इसका आपका ये आंसर है, तो इसे आप नोट कर लेंगे। इसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है इसमें है सही या गलत को चिन्हित करना है। जो आपका क्वेश्चन नंबर टू था उसमें सही गलत बताना है। तो क्वेश्चन टू का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, महिला या बच्चा आँखें दान नहीं कर सकता है, आपको बताना है यस और नो। तो इसमें आपका आ जाएगा गलत, क्योंकि महिला या बच्चे आँखें दान कर सकते हैं। ओके, क्लियर है। इसके बाद आपका सेकंड है, चश्मा पहनने वाले व्यक्ति की मृत्यु के चार से छः घंटे के भीतर आँखें दान कर सकते हैं, तो ये भी गलत है। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो आपका थर्ड है, नेत्रदाता किसी भी सामाजिक स्तर का हो सकता है। तो यस, वो किसी भी सामाजिक स्तर का हो सकता है, बिल्कुल ये करेक्ट है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सही। उसके बाद फोर्थ आपका है हाइड्रोलिसिस ल्यूकेमिया से ग्रस्त ग्रस्त व्यक्ति नेत्रदान कर सकता है। तो यानी कि दो इसमें डिसीजेज हैं ये, तो इसमें जो इससे ग्रसित हैं वो लोग नेत्रदान कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, तो ये गलत है, वो लोग नेत्रदान नहीं कर सकते हैं।
इसके बाद जो थर्ड है आपका क्वेश्चन, हमें अपनी आँखें नेत्र बैंक में क्यों दान करनी चाहिए? तो नेत्र दान के जरिए हम दूसरों की ज़िंदगी रोशनी रोशन कर सकते हैं, इसलिए सभी को नेत्रदान करना चाहिए। तो बहुत छोटी सी वर्कशीट थी, तो प्लीज़ बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक भी कर देना और इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। और बाकी भी अदर वर्कशीट आपकी अपलोड होने वाली है और कमेंट करके जरूर बताना कि आपको हमारी वर्कशीट कैसी लगी है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट से वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching my video.